तो दोस्तों, आप लोगों के समक्ष में बीए के Political Science यानी कि राजनीति शास्त्र का पूरा का पूरा मॉडल पेपर या कह सकते हैं क्वेश्चन पेपर लेकर आ गया हूं। तो ये वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है बीए के जिनका भी सब्जेक्ट Political Science यानी राजनीति शास्त्र, क्योंकि ये सारा जो क्वेश्चन मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ ये पिछले साल में पूछा गया है और आप सभी को मालूम है कि पिछले कई सालों को मिला के ही नया, यानी कि जब भी पेपर हो गए तो क्वेश्चन पेपर बनाया जाता है, यानी कि पाँच छः साल पिछले क्वेश्चन उठा के ही जब पेपर होता है तो वही सारे क्वेश्चन रिपीट होते हैं। तो मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूं कि पूरे का पूरा जो मॉडल पेपर, इसमें कौन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और कौन से आप लोगों के पढ़ के जाना है जो कि आपके एग्जाम के लिए पूरी तरह हेल्पफुल है, क्योंकि पूरा का पूरा मॉडल पेपर है, ठीक है। तो इसमें आप लोगों को पूरे मैक्सिमम सौ नंबर का है, तो आप लोग पूरे तो याद करके जा नहीं सकते। तो इसमें कौन इंपॉर्टेंट है, कौन आपके एग्जाम में इस बार आने के चांस है, वो मैं आप लोगों को क्वेश्चन बताऊंगा, वो आप लोग पढ़ के जाइएगा, आप लोगों को कन्फर्म बहुत मदद मिलेगी, ठीक है। तो बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जो छात्र चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अब आप लोगों को मिलने वाला है per day model question paper पिछले सालों का, प्रीवियस ईयरों का। आप सभी से मैं बोल रहा था कि कुछ वेट कर लीजिए, मैं समस्त आप लोगों को क्वेश्चन पेपर प्रोवाइड करूंगा। बिना देरी के बढ़ते हैं। आप लोग देख लीजिए, यहाँ पर लिखा Political Science पेपर फर्स्ट, ठीक है, जहां पर लिखित परीक्षाएं होने वाली उन छात्रों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है वीडियो, ठीक है। जहां पर लिखित होने वाली, लगभग यूनिवर्सिटियों में लिखित हो रही है, कुछ में तो ऑब्जेक्टिव हो रही है, हालांकि उनके लिए मैंने वीडियो तो बना ही दी है, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए देखते हैं, पहले इसमें समझ लेते हैं, आप लोगों को हम बता देते हैं इसमें जो डिवाइड किया गया है वो खंड आ बा सा S S S N A B C या फिर जो भी है वो आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। पार्ट वन में कितने क्वेश्चन आएंगे, खंड आ, उसके बाद खंड बा, ठीक है, उसके बाद इसी तरह खंड सा, इसी तरह आपके एग्जाम में आ जाएगा, तो आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा। पार्ट देखिए खंड सा, ठीक है। तो मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ कि खंड आ में क्या पूछा जाएगा, खंड बा और खंड सा में क्या पूछा जाएगा। खंड आ में सभी प्रश्न अनिवार्य करने हैं, प्रत्येक प्रश्न का उत्तर 50 शब्दों से अधिक ना हो, सभी प्रश्न के अंक समान है। यानी इसमें बताया जा रहा है कि आप लोगों को जो ये सारे जो खंड आ में क्वेश्चन पूछे जाएंगे ये सारे होंगे आप लोगों के अति लघुत्तरीय बेस के, यानी कि इनका जो आंसर वो आप लोगों को 50 शब्दों में देना है, ठीक है, समझ में आ गया। और दूसरा है पार्ट बा, ठीक है, पार्ट बी खंड बा, तो इसमें आप लोगों को जितने भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो पूछे जाएंगे लघु उत्तरीय बेस के। तो इसमें आप लोगों को लिखा है कि प्रत्येक इकाई से एक प्रश्न चुनते हुए कुल पाँच प्रश्नों के उत्तर कीजिए, ठीक है, पांच प्रश्न कीजिए, प्रत्येक प्रश्न का उत्तर 250 शब्दों से अधिक ना हो, सभी प्रश्न के अंक समान है, ओके, ठीक है। और खंड सा में ये बताया जा रहा है कि कोई दो प्रश्न कीजिए, प्रत्येक प्रश्न का उत्तर 300 शब्दों से अधिक ना हो, यानी कि 300 शब्दों में आप लोगों को देना, यानी कि विस्तृत उत्तरीय क्वेश्चन है। तो चलिए बढ़ते हैं कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वो मैं आप, आप लोगों को बता दे रहा हूँ, वो आप लोग रट लीजिएगा, बाद में क्वेश्चन उसका आप लोग सॉल्व करके तब जाइएगा एग्जाम में, ठीक है। तो पहले है अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन पार्ट आ खंडा क्वेश्चन पढ़ेंगे, इंग्लिश हिंदी दोनों में आप लोग जिस जैसे मतलब लैंग्वेज में कंफर्टेबल वो आप लोग सेलेक्ट कर लीजिएगा। पहला है कि आधुनिक दृष्टिकोण के अनुसार राजनीति विज्ञान में क्या क्या, ठीक है, क्या सम्मिलित है। पहला ये हो गया। चलिए दूसरा पढ़ लेते तो हम बताएंगे कौन सा इंपॉर्टेंट इसमें, ठीक है। दूसरा है कि राजनीति विज्ञान में, ठीक है, अंता अनुशासनात्मक उप, ठीक है, उपागम से आपका क्या अभिप्राय है, ठीक है। तो इकाई दो इसी में कहा है, वो कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। और लिखा है कि समानता की परिभाषा कीजिए, समानता की परिभाषा दीजिए, ठीक है। और अगला है कि, ठीक है, औचित्यपूर्णता का वैधता क्या है, ये आप लोगों को क्वेश्चन आएगा, ठीक है। और यूनिट थ्री में क्या दिया गया है चलिए देखते हैं। ये अभी खंड यही चल रहा है, खंड आ ही चल रहा है, बा और सा नहीं आया, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन कि राजनीतिक दल की कोई एक परिभाषा दीजिए, तो राजनीतिक दल के बारे में आप लोगों को लिखना है। लिखा है संघवाद का क्या अभिप्राय है, इसके बारे में लिखना है, ओके। और नेक्स्ट इकाई जो आ गई इसमें लिखा है कार्यपालिका के प्रकार बताइए। और नेक्स्ट है कि अवरोध और संतुलन की परिभाषा दीजिए, ठीक है। और इसी में है उदारवाद से आप क्या आशय है। और अगला है अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत क्या है, ओके। अब ये पूरा का पूरा यहाँ पर खंड आ समाप्त होता है। तो इसमें खंड आ में आप लोगों को कौन कौन से क्वेश्चन का आंसर और आसानी से पढ़ के जाना वो मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ। पहला क्वेश्चन आप लोग पढ़ के जाइएगा, आधुनिक दृष्टिकोण के अनुसार से राजनीति विज्ञान में क्या सम्मिलित होता, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद कर लीजिएगा, नोट डाउन कर लीजिएगा, गूगल पे इसका आंसर सर्च कर लीजिएगा, आपके एग्जाम में आने के चांस है, ठीक है। अगला क्वेश्चन ये कोई इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, समानता की परिभाषा दीजिए, याद करके जाइएगा समानता की परिभाषा क्या है। हालांकि मैंने वीडियो में आप लोगों को जब क्लासेस करी थी तो मैंने आप लोगों को बताया था, ठीक है। तो ये याद करके जाइएगा समानता की परिभाषा, ओके, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जो मैं इंपॉर्टेंट है वही मैं सिलेक्ट करूंगा, अदरवाइज मैं आपको बता दूंगा ये नहीं याद करके जाना है, ठीक है। ये कोई इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आप लोग पढ़ना चाहें तो पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि राजनीति दल की कोई एक परिभाषा दीजिए, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको भी पढ़ लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है कि संघवाद का क्या अभिप्राय, इसको भी पढ़ लीजिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ओके। कार्यपालिका के प्रकार बताइए, इसको पढ़ लीजिएगा, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये भी कोई खास इंपॉर्टेंट नहीं है, आप लोग नहीं पढ़ सकते हैं। और मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको इसमें से एक और क्वेश्चन मिल जाएगा कि, ठीक है, कि उदारवाद से आप क्या से है, क्या समझते हैं, ये क्वेश्चन आप लोग पढ़ लीजिएगा। अगला इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। अगला खंड, खंड अब देखिए खंड आ में जो जो मैंने बताए हैं आप लोग, अब तो बा यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा, बा के बारे में बताएंगे कौन कौन इसमें इंपॉर्टेंट है। तो आ में जो जो मैंने आपको बताए हैं, ठीक है, वीडियो को पॉज करके रोक के आप लोग उस क्वेश्चन को लिख लीजिएगा या स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, उस क्वेश्चन का आंसर आप लोग जरूर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो ये रहे खंड। दोस्तों अब हम बढ़ेंगे खंड बा की ओर, देखते हैं खंड बा में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन से हैं, यानी कि लघु उत्तरीय के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन से हैं। पहले मैं क्वेश्चन पढ़ूंगा, उसके बाद जो मोस्ट इंपॉर्टेंट होंगे उसको मैं टिक करके आप लोगों को बताऊंगा कि ये आप लोग पढ़ के जाइएगा, ठीक है। पहला क्वेश्चन इसमें पढ़ते हैं, लघु उत्तरीय बेस का है कि परंपरागत राजनीति विज्ञान के स्वरूप एवं क्षेत्र को स्पष्ट कीजिए।
ठीक है, अगला प्रश्न है कि उत्तर व्यवहारवाद को परिभाषित करते हुए इसके प्रमुख लक्षण बताइए। ठीक है, अगला प्रश्न है इसी में कि राजनीति विकास पर एक संक्षिप्त लेख लिखिए। ठीक है, अगला प्रश्न है कि स्वतंत्रता की परिभाषा दीजिए, इसके विभिन्न प्रकारों का उल्लेख कीजिए। ओके, अगला इसी में प्रश्न मिल जाएगा कि लोकतंत्र की परिभाषा दीजिए, लोकतंत्र की सफलता के लिए आवश्यक शर्तें कौन-कौन सी हैं। ठीक है, अगला प्रश्न इसी में है कि संसदीय शासन व्यवस्था के गुण दोष समझाइए। ओके, अगला प्रश्न है कि न्यायपालिका के प्रमुख कार्यों की विवेचना कीजिए, न्यायपालिका के प्रमुख कार्य क्या होते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है कि नियंत्रण और संतुलन के सिद्धांत पर एक टिप्पणी लिखिए। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, इसमें कौन सा है, लिखा है कि उदारवादी दर्शन के प्रमुख सिद्धांतों का वर्णन कीजिए। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि राज्य की उत्पत्ति के विकासवादी सिद्धांत को समझिए। तो आगे आ जाएगा खंडसा, लेकिन पहले हम देख लेते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन से हैं खंड बा के। तो जो मैं सिलेक्ट करूंगा उसको आप लोग जरूर क्वेश्चन को सर्च करके आंसर जरूर पढ़ के जाइएगा। मैं 90% तो कह ही सकता हूं कि आपके एग्जाम में आएंगे जो मैं आप लोगों को बताने वाला हूं, मोस्ट इंपॉर्टेंट अगर आप लोग पढ़ के जाएंगे। ठीक है, क्वेश्चन भले घुमा फिरा के होंगे, लेकिन जो मैं आपको बता रहा हूं उसमें से आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। तो चलिए पढ़ते हैं क्वेश्चन कौन सा इंपॉर्टेंट है कि नहीं। परंपरागत राजनीति विज्ञान के स्वरूप एवं क्षेत्र को स्पष्ट कीजिए। ये क्वेश्चन आप लोग थोड़ा देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन इंपॉर्टेंट है, आप लोग थोड़ा इसको ज़्यादा नहीं लेकिन एक बार इसके आंसर पढ़ जरूर लीजिएगा। ठीक है, ओके, समझ में आ गया। चलिए अगला प्रश्न बढ़ते हैं। अगला है कि व्यवहारवाद को परिभाषित करते हुए इसके प्रमुख लक्षण दीजिए। तो ये भी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आप लोग पढ़ना चाहे तो पढ़ सकते हैं, अदरवाइज से क्रॉस कर सकते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि राजनीति विकास पर, विकास पर एक संक्षिप्त लिखिए। ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मोस्ट इंपॉर्टेंट का मतलब आपके एग्जाम में आने के पूरे के पूरे चांस हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको पढ़ लीजिएगा, इसका आंसर पूरे डिटेल में पढ़ लीजिएगा, क्योंकि आप लोगों की क्वेश्चन किसमें लिखना है, लघुत्तरीय में लिखना है, लघुत्तरीय बेस का क्वेश्चन है। तो ये एग्जाम में आने के पूरे चांस है, भले क्वेश्चन घुमा फिरा के हो जाएगा लेकिन ये एग्जाम में आएगा आपके। ठीक है, टिक कर लीजिए। ठीक है, ये बिल्कुल राइट है। ओके, अगला प्रश्न है कि स्वतंत्रता की परिभाषा दीजिए, इसके विभिन्न प्रकार को उल्लेख कीजिए। तो स्वतंत्रता की परिभाषा आप लोगों को वैसे भी मालूम होगी, थोड़ा भी पढ़ लेंगे तो ऐसे भी आप लोगों को इतना कॉन्फिडेंस है, आप लोगों को इतना आप लोग अच्छे हैं कि समझ गए होंगे। स्वतंत्रता की परिभाषा ज़्यादा इसमें डीप में जाने की जरूरत नहीं है, तो इंपॉर्टेंट है, ठीक है, याद कर लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा। अगला प्रश्न है कि लोकतंत्र की परिभाषा दीजिए, लोकतंत्र की सफलता के लिए आवश्यक शर्तें दीजिए। तो लोकतंत्र के बारे में आप लोगों को लिखना है, मेरे हिसाब से तो मोस्ट इंपॉर्टेंट नहीं है, अगर आप लोग पढ़ना चाहें तो पढ़ लीजिएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है कि संसदीय, ये भी कोई मोस्ट इंपॉर्टेंट नहीं, मैं इसको नहीं सजेस्ट करूंगा, आप लोग पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। न्यायपालिका के बारे में पढ़ लीजिएगा, न्यायपालिका के मुख्य कार्य क्या है विवेचना कीजिए, मुख्य कार्य क्या होते हैं न्यायपालिका के, न्यायपालिका याद रखिएगा, तो पढ़ लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ सकता है आपके एग्जाम में। नियंत्रण और संतुलन के बारे में आप लोगों को हो सकता है टिप्पणी लिखने के लिए मैं यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया, हो सकता है कि अंतर बताइए, ठीक है, हो सकता है इस पर संक्षिप्त टिप्पणी तो है ही, अंतर बताइए, या इसमें थोड़ा आप लोगों को क्वेश्चन घुमा फिर का हो जाएगा कि इस पर प्रकाश डालिए, तो आप लोग इसको पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है उदारवादी दर्शन, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको मत पढ़िएगा, इस बार आने के चांस कम है। लेकिन अगला जो क्वेश्चन मैं आपको बताने वाला हूँ इंपॉर्टेंट है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में आने के पूरे चांस है, इसको पढ़ लीजिएगा। राज, राज्य के उत्पत्ति से संबंधित आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो पढ़ लीजिएगा। क्वेश्चन भले घुमा फिरा के होगा, लेकिन क्वेश्चन पूछा जाएगा आपके एग्जाम में, ठीक है। तो यहाँ पर समाप्त होते हैं खंड बा के सारे क्वेश्चन, यानी कि लघु उत्तरीय बेस के। अब हम बढ़ेंगे खंड सा की ओर, जो कि विस्तृत उत्तरीय यानी कि लॉन्ग क्वेश्चन है, ठीक है, वेरी लॉन्ग। तो इसमें पहले पढ़ेंगे क्वेश्चन, उसके बाद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन है उसके बारे में आपको बताएंगे। लिखा है कि व्यवहारवाद से आप क्या समझते हैं, व्यवहारवाद का आलोचनात्मक मूल्यांकन प्रस्तुत कीजिए। अगला प्रश्न है कि बहुलवाद के सिद्धांत को स्पष्ट कीजिए। अगला क्वेश्चन है कि संघवाद के प्रमुख गुण दोष का वर्णन कीजिए। अगला प्रश्न है कि द्विसदनात्मक व्यवस्थापिका के पक्ष तथा विपक्ष में तर्क दीजिए। ओके, अगला जो प्रश्न आप लोगों को देखने को मिलेगा वो है कि वर्ग संघर्ष के सिद्धांत की विवेचना कीजिए। तो इसमें मैं आप लोगों को बता देना कौन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये है दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन यानी कि विस्तृत वाले, तो आप लोग इसमें पढ़ लीजिएगा। पहला क्वेश्चन तो आप लोगों को जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ। पहला है कि व्यवहारवाद से, इसको पढ़ लीजिएगा, ये इसमें आप लोगों को व्यवहार से संबंधित आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा, पढ़ लीजिएगा। इंपॉर्टेंट है, मोस्ट नहीं कहेंगे लेकिन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कहेंगे हम इसको, ठीक है। बहुलवाद के बारे में पढ़ लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट नहीं कहेंगे क्योंकि हमें नहीं लगता कि एग्जाम में आएगा, लेकिन पढ़ लीजिएगा, हो सकता आ भी सकता है, ठीक है। जो मुझे पक्का कंफर्म है कि आएगा वो मैं आप लोगों को पहले ही बोल दूंगा कि आएगा। संघवाद इसके बारे में भी पढ़ लीजिएगा, थोड़ा बहुत आने के चांस तो नहीं है इसके। अगला क्वेश्चन है कि द्विसदनात्मक व्यवस्था, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट इसमें आने के चांस है पूरे के पूरे, ठीक है, इसको पढ़ लीजिएगा। द्विसदनात्मक व्यवस्थापिका के पक्ष तथा विपक्ष, ठीक है, पक्ष तर्क दीजिए। अगला है कि वर्ग, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसको भी पढ़ लीजिएगा। वर्ग सिद्धांत से संबंधित आपके एग्जाम में आने के पूरे चांसेस, इसको पढ़ लीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो जो जो मैंने विस्तृत उत्तर यानी कि लॉन्ग यानी खंडसा के क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट बताए, इसको आप लोग पॉज करके वीडियो को स्क्रीनशॉट लेके क्वेश्चन लिख लीजिएगा, बाद में उसका आंसर पढ़ के आप एग्जाम में जरूर जाएगा। जो भी मैंने पूरे के पूरे इस मॉडल पेपर में क्वेश्चन आप लोगों को बताए हैं, चाहे वो दस हो, चाहे मोस्ट इंपॉर्टेंट पाँच हो, चाहे दो ही क्यों ना बताए हो, मैंने जो मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट बताया वो आपके एग्जाम में आने के 95% चांसेस हैं, तो क्वेश्चन को पढ़ लीजिएगा। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। और कौन से सब्जेक्ट का मॉडल पेपर चाहिए, फुल मॉडल पेपर, और कौन से सब्जेक्ट का चाहिए, कौन सी यूनिवर्सिटी का चाहिए, ये कमेंट में आप लोग जरूर बताइएगा। Telegram व्हाट्सएप से जुड़ जाइएगा, हम मिलेंगे आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट मॉडल के साथ। तब तक के लिए।